पूरे आप वाइडियसी एपरेटस को किसी लिक्वेडिया वाटर कहीं भी लेगा है दूसरे मीडियम में तो जहां पर भी आप एर की वेवलेंथ यूज कर रहे थे जो भी आपकी मैक्सिमा मिनिमा यह सब कंडिशन थी पूरा अपरेटस जाना चाहिए विट आदा अलग जा अभी तो मैं क्या कर रहा हूँ पूरे इसको मैं पूरे की पूरे अपरेटस को मैं किसी दूसरे मीडियम में डिप कर देता हूँ ठीक है न पूरा अपरेटस मैंने किसी दूसरे मीडियम में लेगा तो क्या चेंज करना आप वो सारी चीज़ें वही रहेंगी ठीक है बस ल लेम्डा M से रिप्लेस हो जाए, तो फ्रिंज ये कितना है, फ्रिंज विट थे आपकी लेम्डा कैपिटल D upon small d, बीटा डैश कितना हो जाएगा, लेम्डा M capital D upon small d, ठीक है, अब आपको म्यू की डेफिनेशन से, मीडियम में वेवलेंड, लेम्डा M medium की वेवलेंड है, ठीक लेम्डा M की जाएगे, लेम्डा air upon new रख दिया, तो ये क्या आगई, पुरानी fringe bit आगई, air में जो थी, बीटा डैश अपॉन बीटा है, तो आप किसी भी मीडियम में ले जाओगे, कैसे भी refractive index के ले जाओ, air के अलावा कहीं रह लिए गए, तो आप देखरो बीटा, पक इसलिए fringe pattern क्या हो गया, shrink कर गया, तो इसको contraction of, contraction of, contraction of fringes in another medium, तो fringe pattern shrink कर जाता है, जब आप किसी दूसरे medium में अगर ले गए, दो medium का compare करना है, तो फिर आप mu1, mu2 से compare कर सकते हैं, इस medium में fringe width इतनी ती, इस medium में इतनी है, तो आपको दिख रहा है कितना आएगा, बीटा डै दो medium के refractive index का ratio भी आप निकाल सकते हैं, अगर आपने दोनों medium में fringe width का ratio निकाल लिया, कुछ भी बन सकता है, आप समझदार है, इतना handle कर सकता है, एक और problem देखिए आप इस तरह की, ये भी IV अभी 2019 में आई है, इसको साथ में ही कर लेते हैं, देखो, यन्हें YDSC slits are placed 0.320 mm apart, तो clear है, आपको meaning, अब होती feeling से समझ माने लग जा हो, इतने जिन हो गया है, आपने YDSC पढ़ते हैं, तो YDSC slits are placed 0.320 mm apart, light of wavelength 500 nanometer, light of wavelength 500 nanometer incidence on the slits, total number of bright fringes that are observed in the range, minus 30 से 30 के बीच, total number of bright fringes कितनी होंगी, ये पूछा है आप से, find out total number of bright fringes that are observed in the range, minus 30 to 30, theta, theta के बारे में कुछ नहीं बताया था, ये exactly मैंने उससे कह रहा हूँ, इसने मान लिया कि सब कुछ आपको आता ही होगा, theta क्या है, और ये कुछ नहीं लिखा था, इसने इतना ही problem है, मैं सीधे paper से ही पढ़ रहा हूँ, अभी ये problem आपके लिए, ठीक है, तो ये आपका ब right fringes कितनी होगी, बहुत ही simple सी बात है, 30 degree पर देख लो, n की value क्या रही है, उससे पहले कि सारी n से 0 के बीच होगी, minus 30 से 0 के बीच, और उतनी minus 30 से 0 के बीच होगी, इसने कुछ और mention नहीं किया है, हा रश्मी, very good बता, exact पता है, आपने बिना गलती के बीच, ये ना तो गल forward to advance में देखा लिए, और बहुत basic लगाता है, बहुत ही basic बेसिक चीज़े के लगाता है, बिल्कुर, ठीक है, और mains का favorite चीज़ें इसी तरह की रहती है, इसके जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो इनकि जो mains में अब तक सबसे अच्छे थे, वो मैंने ले ली है, बाकी तो ब दी साइन सी टॉदर, क्या बता हो, तो 30 डिग्री पर पार्ट डिफरेंस, दी साइन 30, बस टू एन लेंड, तो 30 डिग्री पर एन की वैल्यू देखो, सिंपल वैल्यू स्पूट करने ही, समझधारी से, थोड़ा calculation है, इसमें, मीटर में convert नहीं करोगे, ये नहीं करोगे, त समझ मारी, बता है, क्या लिखा है, मैंने, 320 तो आप हो गई, exactly 30 पर 320 है, ठीक है न, तो आपने 320 आप हो गई, 320 डाउन हो गई, सारी, माइनस 30 ने देखो, equal to लगा है, आप ध्यान से देखे, आप equal to लगा रखा है, तो 30 वाली भी include करनी है, आपको इसका है, ठीक है न, तो इसलिए 320 उपर, 320 नीचे और रश्मी ने गलती नहीं करी, कही बार ये रह जाती है, फिर क्योंकि 640 टिक हो जाता है, डार्टी, तो र इस प्राबलम में थोड़ी भी इस तरह की हैंडलिंग में, YDSC